आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सबसे आगे।
कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुक्रवार 15 मार्च को महाराष्ट्र के ठाणे पहुंचेगी। राहुल ठाणे के अंबाडी नाका, महापोली गांव, शेलार हनुमान मंदिर, नदी नाका, सोनाले मैदान सहित कई जगहों से गुजरेंगे। फिर ठाणे के भिवंडी स्थित सोनाले में यात्रा रुकेगी। अगले दिन 16 मार्च को न्याय यात्रा ठाणे शहर के पुलिस कमिश्नरेट की सीमा तक बढ़ेगी। राहुल की यात्रा को लेकर ठाणे में पैराशूट, ग्लाइडिंग और ड्रोन के इस्तेमाल पर बैन लगाया गया है। ठाणे जिला प्रशासन ने गुरुवार 14 मार्च को इसको लेकर एक आदेश जारी किया। राहुल गांधी की न्याय यात्रा गुरुवार 14 मार्च को महाराष्ट्र के नासिक में थी। राहुल ने यहां के प्रसिद्ध त्र्यंबकेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना की। हिंदू धर्म की मान्यताओं के मुताबिक भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग यहाँ पर स्थित है। राहुल ने पूजा के बाद गुरुवार दोपहर नासिक से अपनी न्याय यात्रा फिर शुरू की। उन्होंने यहाँ एक सभा को संबोधित किया और केंद्र सरकार पर देश के लोगों के साथ आर्थिक अन्याय करने का आरोप लगाया। राहुल ने कहा, कितने पुलिस, आईएएस, आईपीएस परीक्षा देने वालों, मजदूरों, छोटे दुकानदारों का कर्ज माफ किया, एक रुपया भी नहीं। सबसे अमीर लोगों का 16 लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ कर दिया गया है। ये आर्थिक अन्याय है। भारत में 22 लोगों के पास उतना ही पैसा है जितना भारत के 70 करोड़ लोगों के पास है। ये अन्याय है। हम इस अन्याय के खिलाफ ये यात्रा निकाल रहे हैं। 17 मार्च को मुंबई में खत्म होगी न्याय यात्रा। राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के अंतिम चरण में महाराष्ट्र के नंदुरबार जिले से राज्य में दाखिल हुए थे। वे 17 मार्च को मुंबई में एक विशाल रैली के साथ यात्रा को खत्म करेंगे। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने आईएनडीआईए ब्लॉक के सभी दलों को रैली में शामिल होने को कहा है।
आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सबसे आगे।